मेरे सभी सुनने वालों को मेरा प्यार भरा नमस्ते। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब बहुत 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 अच्छे हैं। दोस्तों, अनअकैडमी पे हम लोग कोशिश करते हैं कि आप लोगों को बिल्कुल बहुत अच्छे से प्रिपेयर कर दें फॉर योर अपकमिंग एग्जामिनेशन। आप में से बहुत बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिनका मई 2023 में एग्ज़ाम है और उसके लिए प्रिपरेशन आपकी काफ़ी अच्छे लेवल तक पहुंच चुकी है। कईयों का तो सिलेबस भी कुछ सब्जेक्ट्स के कंप्लीट हो चुके हैं। आपको सबको ये बात भी बहुत अच्छे से पता है कि अनअकैडमी पे इनफैक्ट हमारे CA इंस्टीट्यूट के एग्जाम्स में कुछ सब्जेक्ट्स के अंदर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते हैं। जैसे मैं टैक्स का सब्जेक्ट पढ़ाता हूँ तो उसके अंदर थर्टी परसेंटेज आपके MCQs के आते हैं, जिसके अंदर कुछ केस स्टडीज़ भी आती हैं और केस स्टडीज़ के आपके MCQs का जवाब देना होता है। जैसे आप नॉर्मली क्वेश्चंस की practice करते हैं, थ्योरी की practice करते हैं, बिल्कुल उसी प्रकार से मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की भी practice करना बहुत ज़रूरी है। और इसी सिलसिले में हम लोग अनअकैडमी पे आपके लिए लेके आए हैं CA Practice Session. ये जो CA Practice Session है, इसके अंदर आप अपने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की practice कर सकते हैं। MCQs बिल्कुल उसी लेवल के हैं जो लेवल आपसे एग्जाम में पूछा जाता है या आपसे एक्सपेक्टेड होता है। बस आपको ये CA practice स्टार्ट करने के लिए मेरा कोड यूज करना होगा CAJOHAR, और कोई पैसा नहीं लगेगा, कोई पैसा नहीं लगेगा, हंड्रेड परसेंट फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये जो MCQs की practice सीरीज है, ये किस किस के लिए रेलेवेंट है? ये इंटरमीडिएट और फाउंडेशन दोनों तरह के स्टूडेंट्स के लिए रेलेवेंट है। इसके अंदर आपसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और हमारे पास एक बहुत बड़ा क्वेश्चन बैंक है, लगभग बारह हजार MCQs उसके अंदर रखे गए हैं जो कि इंटरमीडिएट और फाउंडेशन के स्टूडेंट्स के लिए MCQs हैं। अब आपने MCQs करने कैसे हैं? आपके पास मोबाइल ऐप है, अनअकैडमी का मोबाइल ऐप है, नहीं है तो उसको ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा। उसमें जैसे आप मोबाइल ऐप को डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पे आपको एक self-study टैब दिखाई देता है। self-study टैब के अंदर आपको एक practice का टैब दिखाई देता है, उसको आप क्लिक कीजिए। जैसे आपने practice के टैब के ऊपर क्लिक करा, आप अपने टॉपिक को चूज करिए। आप इंटरमीडिएट के स्टूडेंट हैं, फाउंडेशन के हैं, अगर आप इंटरमीडिएट के हैं तो कौन सा सब्जेक्ट की practice करना चाहते हैं उस पर आप क्लिक करिए, चूज करिए और फिर अपने practice करना स्टार्ट कर दीजिए, MCQ स्टार्ट कर दीजिए और इन MCQs के आंसर्स आपको इमीडिएटली वहीं पे मोबाइल ऐप के ऊपर मिल जाएंगे। तो एक बहुत बहुत अच्छा फीचर है जहां पे आपको एक बहुत अच्छा सपोर्ट मिल जाता है अपनी प्रिपरेशंस को आगे बढ़ाने के लिए।
तो ये बेनिफिट उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो CA-Intermediate या CA फाउंडेशन में हैं और जिनका एग्जाम मई 2023 में है इंटरमीडिएट का, तो आई विश कि आप लोग सब इसको बहुत अच्छे से यूज़ करेंगे और MCQs की practice करके जाएंगे एग्जाम के अंदर, जिसकी वजह से you will have a very very brilliant result. I hope you all come out with the flying colors and I wish you best of luck for the same. Bye bye and enjoy yourself. Take care. Bye bye.